नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, खाना खाने के बाद कभी नहीं करने चाहिए ये चार काम, वरना आ बैल मुझे मार वाला किस्सा हो जाता है। जी हाँ, लोग खाने के बाद आमतौर पर एक कुर्सी पर बैठते हैं या आराम से बैठ जाते हैं, लेकिन यह एक बड़ी गलती है जो आपको कभी नहीं करनी चाहिए। विशेषज्ञों के मुताबिक ये आदतें अत्यधिक खतरनाक हैं और आपके स्वास्थ्य को खतरे में डाल सकते हैं, वरना आ बैल मुझे मार वाला किस्सा हो जाएगा, अर्थात आओ रोग मुझे रोगी बना दो। जी हाँ, तो आइए इसी के बारे में जानते हैं हम सभी। खाने के बाद कभी नहीं करने चाहिए ये चार काम। सबसे पहले धूम्रपान। धूम्रपान काफ़ी ख़राब है, लेकिन भोजन के बाद यह हत्यारे की दस गुना है। जी हाँ, यह सही है। खाने के ठीक बाद धूम्रपान बहुत बुरा है और अगर आपको यह करना है तो भोजन के बाद कम से कम कुछ घंटों तक इंतज़ार करना चाहिए। सिगरेट में निकोटीन होता है जो आपके शरीर को ऑक्सीजन से बांधने वाली पदार्थ को सख्त पाचन की ज़रूरत होती है, जो आपके शरीर को कार्सिनोजेंस को अवशोषित करता है। कई अध्ययनों के अनुसार एक सिगरेट पीने के बाद एक बार सिगरेट दस बार सिगरेट को धूम्रपान करने के समान ही प्रभाव पड़ता है और आंत्र और फेफड़े के कैंसर का खतरा बढ़ता है। इसीलिए भी खाने के बाद नहीं करना चाहिए। भोजन के बाद कभी भी बिस्तर पर नहीं जाना चाहिए। भोजन के बाद नींद या नींद के लिए झूठ बोलना लाखों लोगों की पसंदीदा चीज़ है, लेकिन यह आदत स्वस्थ नहीं है। जब हम अपने पेट के प्रवाह से कुछ पाचन रस लेटते हैं तो गुरुत्वाकर्षण बल के कारण घुटकी में वापस आ जाते हैं। इसकी अम्लीय प्रकृति के कारण यह एसिड रिफ्लेक्स के कारण घुटकी की आंतरिक परत को जला सकता है। भोजन के बाद शाम तक कभी भी स्नान नहीं करना चाहिए या कर सकते हैं आप। शावर लेने के लिए भोजन के 30 मिनट बाद इंतजार करने के लिए इस विषय पर सबसे अच्छा सुझाव दिया जा सकता है। पाचन हमारे शरीर में बहुत अधिक ऊर्जा और रक्त प्रवाह की ज़रूरत है, लेकिन जब हम गर्म पानी के झरने लेते हैं तो गर्मी को छोड़ने के लिए रक्त आपकी त्वचा की ओर बह जाता है, जिससे कई प्रकार के पाचन को मुश्किल हो सकता है। आपका खाया हुआ सही से हजम नहीं होगा और आपको बहुत सारी बीमारियों का सामना करना पड़ेगा। इसलिए आप खाना खाने के तुरंत बाद कभी भी नहाएं ना, यानी कि स्नान ना करें। भोजन के बाद ठंडे पानी को छोड़ो। जी हाँ, कारण बहुत सरल है। बर्फ़ का पानी खाना ठीक से नहीं डाला जाता है क्योंकि यह भोजन को पकड़ने का काम बनाता है। गर्म गर्म पानी पोषक तत्वों को बेहतर अवशोषित करने में मदद करता है, यानी कि ठंडा पानी पियेंगे तो वहीं ठीक से आपका खाना हजम नहीं होगा, और अगर आप गर्म पानी पीते हैं तो आपका खाना ठीक से हजम हो जाएगा। यानी कि भोजन के बाद जब भी आपको पानी पीना ही पड़े तो आप गर्म पानी पिएं, ठंडा पानी बिल्कुल भी ना पिएं, नहीं तो आपको फ़ायदे की जगह नुकसान हो सकता है। ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।